हेलो एंड वेलकम बैट uh сींजी मिलिंग ऑपरेशंस टुटिरियल मास्टर गैमके इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हैलिक्स बोडिक के बारे में हैलिक्स बोडिक बहुत इंप outta thephin वापरेशन एं जिसका यूज oyuze महसिनिंग कर सकते और अपना टाइम जो हमारा मेन इसू आता साइकल टाइम का उसे हम सेव कर सकते हैं तो आई देखते हैं कि किस तरीक से फ्रोसेस रहता है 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 हैलिकल बोरिंग बॉप्रेशन भी सिमीलर है सर्कूलर मीलिंग की तरह अब इसके अंदर Helical Boring Operation करने के लिए सबसे पहले हमें जाना है यहाँ पर Hole Making के Helix Bore Operation के उपर Helix Bore पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें क्लिक करना है Entities पर Entities पर क्लिक करने के बाद अब हमें यहाँ पर Selection करना है Circle जिस चीज को Circle Selection करना है then हमें click कर लेना end selection पर and okay तो यहाँ पर हमने parameters दिखा दिया है कि हमारा जो hole है, circular hole उसका diameter कितना रहेगा then हम tool selection कर लेते हैं इसके लिए हम 10 mm का end meal ले लेते हैं क्योंकि हमने इसको already measure किया था कि hole का size है वो लगबक 18 mm then हम बात करते हैं stock size के बारे में and next one cutting parameter जैसे कि हमें finishing या further operation के लिए stock छोड़ना है wall में या floor में तो वो value हम यहाँ पर लिख सकते हैं साथ ही हम यहाँ पर value input करते हैं starting angle and starting angle जिसका आर्थ है कि starting angle कितना रहेगा अभी हमने इसका दे रखा 90 degree जिसका आर्थ यह है कि जो हमारा cutting करना start होगा वर्कपीस का वो यहाँ पर 90 degree से cutting करना start होगा मताब first 90 degree से cutting start करेगा plunge अब यहाँ पर हमने जब click करते है start at center तो जिसका आर्थ है कि जो plunge करता है वो center में plunge करता है और यदि हम बात करते हैं perpendicular entry तो perpendicular entry पर क्या होता है start and center में क्या होता है मैं अभी आपको तोड़ा deeply बता देता हूँ उसके बाद जो सबसे important parameters रहते हैं वो हमारे इसके अंदर रहते है roughing and finishing parameter जब हम बात करते हैं roughing and finishing parameters के बारे में तो यहाँ पर सबसे पहला हमारा option रहता है rough pitch rough pitch का अर्थ हो गया कि हमारा एक बार circular में घूमेगा तो कितने mm डेप्थ में जाएगा तो हमने इसके लिए यहाँ पर roughing का operation है तो यहाँ पर 2 mm लिख रखा है हम यहाँ पर as per material tool selection के according easily select कर सकते हैं similarly next one option है number of rough passes यदि हमे number of rough passes इंक्रीज करने तो यहाँ पर हम वह value लिख सकते हैं and third one parameter है feed rate at finish depth feed rate का अर्थ क्या हो गया कि जब हमारा hole कोई भी cutting करने बैठ जाएगा तो finishing के अंदर depth के अंदर जाएगा तो उसकी feed rate यदि हम कम करना चाहते हैं तो यहाँ पर उसकी feed rate को reduce भी कर सकते हैं जिससे की हमारा नीचे की समय जब cutting करेगा तो material जो हैं कम contact में रहे next one दिए हमें finishing operation भी करना है तो यहाँ पर mark करके finishing भी selection कर लेंगे यहाँ पर finishing के अंदर तीन अलग अलग methods रहता है सबसे पहला हेलिक upward हेलिक downward and circle अब आईए समझते हैं हेलिक upward card क्या होता है हेलिक upward card हो गया कि bottom से cutting करना start होगा और cutting करते करते ऊपर की तरब जाएगा downward card हो गया कि ऊपर से cutting करते भी start होगा finishing के दोरान और bottom की तरब जाएगा and third one है हमारा circle circle card हो गया कि tool directly bottom में जाएगा और bottom में finish cut ले लेगा तो इसके लिए धियान रहे हमेशा जो use करना हमें use करना है हैलिक downward उपर से cutting करते हुए हमारा finishing operation जाएगा और नीचे की तरफ cut करते next one finishing के लिए pitch कितना रखना वो value हमें input कर सकता है pitch value थोड़ा down कर लेता है finishing के लिए step over कितना रखना है next one हमें इसके लिए finishing के लिए feed rate देना है या spindle speed देना है वो value भी हम input कर सकते है last and final हमारा जो parameter है वो linking parameters तो linking parameter clearance, retract, feed plane top of the stock के आपे click करेंगे और इस type की profile है तो मैं top of the stock के ले लेना है और depth पर click करके हमारी workpiece को depth देना और के लेना है और के लेना है